हेलो फ्रेंट्स वेलकूम टो माई यूट्यूब चैनल सरसुदी कॉमर्स एकेडमी तो फ्रेंट्स आज हम करने वाले हैं अपना क्लास प्लस फन अकाउंस का चैप्टर नमबर 20 ठीक है आज के हमारी चैप्टर का जो नेम है वो है केपिटाल एंड विवेन्यू ठीक है आज क जो एक्सपेंडिचर की क्लासिफिकीशन है वो टू टाइप से करते हैं ठीक है फर्स हमारे पास होता है कैपिटाल एक्सपेंडिचर एंड सेकिड हमारे पास होता है रिवेन्यू एक्सपेंडिचर हमारे पास टू टू टाइप्स की जो है हम इस तदिर केसे को एन्रेश का नोटिफिकेशन मिलता कि अपने छेएगा, इस चेक्टर क में प्रेन कर दे केटिये तो आप कोज़ु भी टॉपिक जब एज़री सम्म 드्याइइ मने यह हम आज क्ट है लुफक करते हैं थे सबसे अब क्छा होते हैं जिसका क्टियें हैं तो उसका एक बन है दो में बुआ 15 सालों तक हम उस benefit को gain कर पाएंगे तो अब इसके definition देखे any expenditure which is incurred in acquiring or increasing the value of fixed assets आप देखो यह क्या होता है तो इसमें यही बात आती है कि हमें इसका benefit लंबे time period तक मिलता है और इससे second part क्या आती है यानि कि कोई भी हम ऐसा खर्चा करते हैं कि जिससे कि हमारी fixed assets के value जो है वो increase होती है आप fixed assets कौन कौन से होती है जो हमारे production करने में काम आती है हमारे business calendar ठीक है अब देखो इसके इंदर एक example दे रहा है एक example है amount spent on the purchase of land and building ठीक है आपने purchase करने पे खर्च कर दिया क्या land and building को आपने purchase किया उसे उपर आपनी खर्चा दिया अब land and building को आप जो है plant and machinery कोई लिया है अगर आप machinery एक पर अपने purchase में लिया आते हो तो आपको काफी time दे तक आप उसे production करते रहते हो तो यह भी इसके एक example है ठीक है अब और example देखिए इसके क्या क्या है expenditure which result in the acquisition of fixes अब देखिए कोई भी हमने ऐसा खर्चा कर दिया या फिर कोई ऐसा खर्चा किया है expenditure in connection with the purchase और erection of fixes या तो कोई भी हमने ऐसा कर दिया कि या तो हमने कोई भी फिक्जस को purchase किया है यह fix the sets को अपने business में बना रहे हैं यह setup कर दिस related fix the sets को जो भी खर्चा हुआ है वो capital expenditure के अंदर ही आता है जैसे कि हम मालों कोई fix the sets हम अपने business में बनवा रहे हैं ठीक है तो हम अपने wages को जो भी salary वगेरा pay कर रहे हैं तो वो इसी कर आएगा for erecting machine ठीक है machines बना रहे हैं या कुछ भी इसके इंदर कुछ भी करा रहे हैं तो वह सारा का सारा इसी के अंदर आएगा next हमें दे रखा है expenditure which results in the improvement of fix the sets यानि कि हमने अपनी fix the sets को इंप्रूब करने के कोशिश करें अगर अपनी fix the sets को इंप्रूब करते हैं तो उसका benefit भी हमें मिलता है इसके अधर हमें एक example दे रखा है कि जो हमारे पास जो एक cinema hole है ठीक है cinema hole पता होगा आपको जहां भी अधर हम फील्डम लेखने जाते हैं तो यानि कि हमने वहां पर क्या किया जो वहां की बैठने का जो sitting करें होता है हमने वह और sitting जो plan होता है आपको हमने और seats वहां पर बढ़ा दी अब देखो और seats हमने वहां पर बढ़ाई है तो वहां पर जब next movie आएगी तो और लोग भी वहां पर जो है movie वगएर देख सकते हैं तो उसे हमें क्या मिला तो उसे हमें फायदा हो और बहुत लंबे time के रिए तक हमें इसी तरीके से फायदा होगा रहेगा ठीक है तो यह कोई आपनी fixer sets खरीदी है या कोई आप इसे बिजनर से लेके आ रहे हो या उसको कोई erection वगारा से कोई भी खर्च्छर कर रहे है य आप अपनी बिजनर्स को बढ़ा रहे तीक है उससे रेके आपको इखर्चा कर रहे हो जैसे कि इसके अंदर एक example दिया कोर्स वोगा patent पेटेंट क्या होता है पेटेंट ना हमें एक राइप मिल जाता है कि आपके बिजनर्स का जो 10 बार कोई भी नहीं उसको तरीके से हमें जासा में जाता है पेटेंट भी ठीक है और इसे तरीके से आप को स्टार्टिंग में जो भी खर्चे करते उसको बहुत है प्रिदेंब्रे एक्सपेंस और गुडविल आप देखो जब आपकी बिजनर्स से गुडविल अच्छी होती है तो आपको लंबी परिट तक आपक तो यानि पिदि गुडविल का मतलब होता है एक अच्छी रैपुटैशन कि मार्केट में अच्छी रैपुटैशन मनाना कि जिससे क्या होता है हम इक जाधा फीचर में प्रौफिट अर्टीर्स होती है जैसे आपके शहर पें ध wedi कोई भी क्या हो सकते कोई इन पोप्पि तो capital expenditure समझ में है, जिससे आपकी fix a sense की value जो है, increase हो जाती है, ठीक है, आप देखो revenue क्या होता है, revenue expenditure, ऐसा कोई भी आपने खर्चा कर दिया, कि जिसका खर्चा करने से जो आपको profit मिलेगा, जो आपको profit earn होगा, वो आपको सिरफ उस current year में ही आपको profit मिलेगा, उससे जाधा के आपको profit नहीं मिलेगा, any expenditure the benefit of which is received during the current year itself, कि कि current year में ही आपको benefit मिलता है, all the revenue expenditures are debited to trading and profit and loss account, जब भी आपको इभी खर्चा करते हैं, और revenue expenditure करते हैं, यानि कि उसी सार से rated आप खर्चा करते हैं, तो आप trading and profit and loss बनाते हैं, आपने कावी बार सुना है, trading and profit and loss वापने से next chapter में पर भी financial statements पर भी हम discuss करेंगे कि क्या होता है, वैसे इसमें क्या होता है, आप जो भी खर्चा आता है, expenditure वो आप profit and loss में भी आप क्या कर देते हो, debit कर देते हो, अब वो देखो कैसे करते हैं, हम एक बनाते हैं profit and loss, ठीके, इसके debit side में हम क्या लिखते हैं, सारी expenditure लिखते हैं, यहां पर amount आ जाती है, यह आपकी credit side में आप income लिखते हो, फिर amount, ठीके, तो यानि कि जो भी खर्चा हुआ, वो आप यहां पर show कर देते हो, ठीके, तो यह हैं आपके revenue expenditure, ठीके, अब देखे हैं हमारा first example, revenue expenditure का, expenditure incur for the purpose of day to day running of business, ठीके, यानि कि आप कोई भी ऐसा खर्चा कर रहे हैं कि जिसको हमें daily basis पे अपने business को run करने की लिए, business को चनाने के लिए हमें खर्चे करने ही पड़ते हैं, ठीके, such as selling expenses, ठीके, यानि कि जब भी हम कोई भी sale कर रहे हैं, कोई समान, ठीके, तो हमें expenses करने ही पड़ते हैं, ठीके, तो यानि कि जो revenue expenditure है, वो हमें day to day business को run करने के लिए वह करने बढ़ते हैं एक्सपंडिश्ट थीए नेक्स परचेश फोटन ने को तो यानि उसको बनाने के लिए फिवेस बनाने के लिए तो हम जो भी खर्चा कर रहे हैं तो इसी के अंदर आएगा अब देखो परचेश करें हैं परचेश जो है हमारे बिजनस के करने के लिए कि हमें क्या करना पड़ता है कोई ना कोई खर्चा करना पड़ता है अब देखो मालो कोई हमारी बिल्दिंग के ओपर हमें वाइट वोश कराना पड़ रहा है तो उसका क्या मतलब उसको मानते हैं तो वाइट वोश करेंगें पड़ता है एक साल नहीं हो दो साल चल जाएगा वाइट वोश कराया हुआ अपनी बिल्दिंग के ओपर फिर से हमें दुबारा पड़ेगा यानिकि लंबे टाइम तब तक हम इसका benefit नहीं मिला ना तो उसक आपकी प्लान एट मेशिनरी हैं बिल्डिंग है कुछ पी है आपकी तो उसके उपर क्या करना पड़ता वैसे मौस्टी कैसे पर लगती है वो किसके उपर लगती है तो यादिशन जो है आप हर साल लगाते हो आपनी डैप्रीशेशन वारे चेप्टर में देखा भी होगा कि यादी डैप्रीशेशन है कि हर साल आप लगाते ही हो अमनी फीड़ते चार्ज करते हो सकती हो आपको अगर अगको इसे भी मेचंड से बिल जाए है चैप्टर नमर 15 है तो आप इसलि जो है समझ सकते हैं तो यह को है आपको जल्दी-जल्दी करने पढ़ते हैं जो आपकी रिवेश्च पर निचल है only helps in maintaining the existing earning capacity वो यानि कि आपको लंबी टाइम पिरेगे तो यह तो नहीं है कि आपको ज्यादा प्रोफिट होंगे बड़ जो आपकी अधी कैपिसिटी जो आप लंबे टाइम तक कर सकते हो तो इसको मेंटेन करने के लिए आपको घर्ची जो है ये करने पड़ते हैं चीक है तो यह है आज कम हमारा टॉपिक जिसमें आज हम ने डिसकर्स किया है कैपिटल और Рिमेन के से परकांज के यहाथ हैं क्लासिफिकेशन और एक्सि क्या होती है कैपिटल एक्सिटर को से होते हैं और एंसवेल हम डिसकर्स करने हाले हैं इनके से बीच में क्या डिफ्रेंस होते हैं तो आप गो बहुत जो देख 1968 के साँथ एंक्अ को साथ झाल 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 झाल